Hello students, आज हम Class 4 की English की Poem Why के बारे में पढ़ेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं Why, Why means, क्यों, I know a curious little boy who is always asking why मैं एक छोटे जिग्यासू लड़के को जानती हूँ जो हमेशा पूछता है क्यों Why this, Why that, Why then, Why now, Why not, Why by the by यह क्यों, वह क्यों, तो क्यों, अभी क्यों, क्यों नहीं, आखिर क्यों इस तरह के questions वह हमेशा पूछता रहता है He wants to know why wood should swim वह जानना चाहता है कि लकड़ी पानी पर क्यों तैरती है Why lead and marble sink और क्यों सीसा और पत्थर पानी में डूट जाते है Why sun should shine and wind should blow और सूरच क्यों चमकता है और हवा क्यों बहती है And why we eat and drink और हम क्यों खाते हैं और पीते है He wants to know what makes the cloud वह यह भी जानना चाहता है कि बादल कैसे बनते है And why they cross the sky और वह आस्मान को पार क्यों करते है Why sinks the sun behind the hills और सूरच पहाड़ियों के पीछे क्यों डूब जाता है And why the flowers die और फूल क्यों मरते है Some of these why's are not too hard to answer if you will try और इन में से कुछ इतने कठीन questions नहीं है अगर आप चाहें तो इनका answer दे सकते है Others know one ever yet has found the reason why और कुछ का कारण अभी तक किसी को पता नहीं जला है समझ में आई बच्चो पोयम तो चलिए अब हम इस पोयम के new words समझ लेते है First है Curious Curious means जिग्यासू जो हमेशा कुछ न कुछ जानना चाहता है Second, Lead Lead means सीसा ये एक धातू है Marble Marble means संगमरमर संगमरमर का जो पत्थर होता है Sink Sink means डूबना Reason Reason means कारण चलिए बच्चो अब हम इनकी question answers देख लेते हैं First, Name a few things that sink आपको यहाँ कुछ चीजे बतानी है जो पानी में डूब जाती है मैंने यहाँ answer लिखा हुआ है First, Iron, Stone, Lead, Marble, Cup, Plate, etc इस सारी चीजे पानी में डूब जाती हैं क्योंकि यह heavy होती है Second question List three questions that the little boy asks यहाँ पर आपको तीन questions बताने हैं जो कि लड़के ने पोएम में पूछे थे लक्डी क्यों तैरती है और मार्बल क्यों रूब जाता है Second question What makes the clouds? बादल कैसे बनते हैं? Third, Why do we eat and drink? हम क्यों खाते हैं और पीते हैं? चले third question What short of a boy is described in the poem? जो लड़का है पोएम में दिया गया है वो किस तरीके का है? यहाँ पर कुछ options है A. Sad दुखी B. Curious जिग्यासू C. Brave बहादूर तो अब तो आपको पता चल गया है कि वो बच्चा कैसा है? Yes B. Curious तो इसका answer option B. Curious जिग्यासू O.K. बच्चो Thank you